आप देख रहे हैं अपना बिहार और आपके साथ मैं हूं विवेक। सरकार दम्भ भरती है कि पुलिस आपकी सुरक्षा के लिए है, आपकी सुरक्षा में तैनात है। डीजीपी आरएस भट्टी कहते हैं कि पुलिस को अपराधियों को दौड़ाना चाहिए। सुदूर जिलों की बात छोड़ दीजिए, पटना में ही एक ऐसी शर्मनाक तस्वीर सामने आई। टी स्टॉल लगाने वाली महिला की पिटाई की गई। बड़ा सवाल पुलिसिंग पर है। सचिवालय थाना महिला पहुंचती है लेकिन महिला की नहीं सुनी जाती। और सचिवालय थाना क्षेत्र के विकास भवन के पास ही टी स्टॉल है, जहां पर यह महिला चाय की दुकान चलाती है। एक गुंडे ने इसलिए इनकी पिटाई की क्योंकि उसने इनकी चाय के बदले पैसे नहीं दिए। महिला को गुंडे ने बीच सड़क पर पीटा है। चाय दुकान पर काम करने वाले एक बच्चे का भी सिर फूटा है। महिला दौड़कर सचिवालय थाना पहुंचती है, ये सोचकर कि उसे इंसाफ मिलेगा, लेकिन महिला का आरोप है कि सचिवालय थानेदार ने उसे ही जेल भेजने की धमकी दे दी। सचिवालय थानेदार का कहना कि अवैध तरीके से स्टॉल लगाती हो और पुलिस के पास न्याय के लिए पहुंचती हो। सवाल है कि थाने के पुलिस पदाधिकारी न्याय देने के बजाय महिला को फटकार क्यों लगाने के लगे। महिला का दावा है कि उसने कोई नियमों की अवहेलना नहीं की। आखिर पटना पुलिस किस लिए है? वो आम महिला को सुरक्षा नहीं दे सकती। एक बच्चे की पिटाई के आरोपी को पकड़ नहीं सकती तो फिर लोग कहां जाएंगे? पीटने वाले असामाजिक तत्वों की टिप्पणी, बाइक जो स्थानीय जो लोग थे उन्होंने उसे पकड़ा है और उस गुंडे की पिटाई की है। बताया जा रहा है कि वो युवक जो था नशे में धुत था और ये शराबबंदी की एक और हकीकत जो है हम आपको बता रहे हैं। तो एक साथ कई सवाल जो हैं वो लॉ एंड ऑर्डर के सामने, कानून व्यवस्था के सामने खड़े हैं।
तो आज अचानक एक आद, दो, तीन, चार आदमी आए, ठीक है, उसमें एक एजेंट थे, दो लड़की थी, एक लड़का थे। वो लोग आए हैं, बैठे हैं, पांच चाय पिए हैं, पांच चाय पिए, उसके बाद पेमेंट करने यहाँ आए। मैं यहीं पे बैठी हुई थी टेबल पे, पेमेंट करने आए यहाँ तो मेरे से पूछे कितना हुआ, मैं बोली साठ रुपया। तो बोला मैं साठ रुपया नहीं दूंगा क्योंकि मैं चाय नहीं पिया हूँ, ठीक है। तो मैं बोली भैया आप स्टॉल से पाँच चाय तो लेके गए हैं तो वो तो आपको देना ही पड़ेगा। बस इतना ही मैं बोली। वो माँ बहन पे चले गए, गाली गलौज करने लगे, खींचते हुए वहाँ तक मुझे रोड तक लेके गया।
रोड पर भी मारा?
हाँ हाँ, रोड तक लेके गया, मुझे वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा मारा। सब लोग देख रहे थे लेकिन कोई कुछ नहीं किया, ठीक है। मेरे एक रिलेटिव था, बाबू मेरा आया हुआ था गांव से, वो हमको बचाने गया तो उसका सर फाड़ दिया मार के, ठीक है, ईंटा से मार के उसका सर फाड़ दिया। और इतना ज़्यादा मतलब कि वो मारा है ना जो मैं कुछ बोल नहीं सकती हूँ, बहुत ज़्यादा। लेकिन मैं फिर गई थाना में गई एफआईआर के लिए, तो थानेदार बोलता है जो उल्टा तुम्हें पे केस कर देंगे, तुमको ही जेल भेज देंगे, तुम बस इलीगल तरीके से दुकान चलाते हो, भागो यहाँ से, कोई सपोर्ट नहीं करेंगे। इतने गंदे व्यवहार से थाने वाले मुझे बोले हैं।
भोजपुर में पुलिस ने विदेशी शराब की एक बड़ी खेप बरामद की है। बढ़ारा थाने के ख्वासपुर ओपी के ख्वासपुर भागड़ पुल से पुलिस ने दो शराब तस्करों को गिरफ्तार किया है, जिसका नाम शैलेश कुमार और रोशन कुमार है। ये दोनों यूपी के पिकअप में तहखाने के भीतर छिपाकर शराब की खेप लेकर पटना जा रहे थे। तभी ख्वासपुर भागड़ पुल के पास दोनों तस्करों को शराब के साथ दबोच लिया गया। पटना की गौरीचक पुलिस ने चंडासी गाँव में छापेमारी कर एक पिकअप वैन पर लदे 50 कार्टन विदेशी शराब की खेप बरामद की है। छापेमारी की भनक मिलते ही शराब कारोबारी मौके से फरार हो गया। शराब के कार्टन को सीमेंट की बोरी से छिपाकर रखा गया था। बरामद शराब की कीमत करीब पांच लाख रुपए आंकी गई है। सहरसा में उत्पाद विभाग की टीम ने छापेमारी करते हुए 12 शराब कारोबारियों समेत 34 लोगों को गिरफ्तार किया है। इनके पास से भारी मात्रा में देशी विदेशी शराब के साथ कफ सिरप बरामद किया गया। सहरसा जिले में नोडल रेड का दिन था और नोडल रेड में 12 शराब बेचने वाले और 22 शराबियों को अरेस्ट किया गया। सभी को न्यायिक हिरासत में भेजा गया है।
बारह आदमी, बारह बेचने वाले गिरफ्तार हुए हैं और तीन बेचने वाले मतलब भाग जाने में सफल हुए तो उन पर फरारी केस किया गया है और बाईस पीने वाले लोग पकड़े गए हैं, जिसमें दो आदमी ऐसे हैं जो कि दोबारा पकड़े गए हैं।
अरवल जिले के अलग अलग प्रखंडों में अवैध रूप से संचालित आरा मशीनों को लेकर वन विभाग की ओर से चलाए गए विशेष अभियान के चलते अवैध आरा मशीन संचालकों में हड़कंप मच गया है। शहर के हैदराबाद और मेहंदी इलाके में संचालित अवैध आरा मशीन को जेसीबी के माध्यम से ध्वस्त किया गया। इस दौरान अवैध आरा मशीन चलाने वाले संचालक फरार होने में कामयाब रहे। कटिहार के कोढ़ा में रूपसपुर गाँव में एक घर से उठी चिंगारी में 25 लाख से ज्यादा की संपत्ति का नुकसान हुआ। इस घटना में ट्रैक्टर और एक स्कॉर्पियो भी जलकर खाक हो गया। आग पर काबू पाया गया, लेकिन अभी तक आग लगने की वजहों का खुलासा नहीं हो पाया है। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने अपराध के आंकड़े बताते हुए महागठबंधन सरकार पर निशाना साधा। नित्यानंद राय ने कहा कि सरकार के संरक्षण में अपराधी वारदात को अंजाम दे रहे हैं।
आपने एक आंकड़ा भी रखा है कि बिहार में जो घटनाएँ हाल के दिनों में घटी हैं, आंकड़े क्या कहते हैं?
आंकड़े तो यही कहते हैं कि यहाँ गुंडा राज स्थापित है, गुंडे तांडव कर रहे हैं और महागठबंधन की सरकार उनकी स्वागत में और उसके संरक्षण और उनकी सुरक्षा में लगे हैं। यानी अपराधियों को एक प्रकार से यहाँ छूट दे दी गई है। विधि व्यवस्था नाम की कोई चीज नहीं है। जब से सरकार बनी है उस समय से अभी तक यहाँ, मैं कल की बात बता रहा हूँ, ये आंकड़े बढ़ गए होंगे, आज भी कहीं ना कहीं बिहार में एक आध दर्जन हत्या हो ही गई होगी, रेप बलात्कार कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ हुआ ही होगा।
तेरह सौ बावन हत्याएँ महागठबंधन की सरकार बनने के बाद बिहार में हुई है। हत्या का प्रयास यहाँ चार सौ बानवे हुआ है। यहाँ रेप 210 माँ बहन बेटियों और अबोध <coughs> जो माँ की गोद से निकलकर जैसे ही भूमि पर खेलना प्रारंभ की, उसके साथ महागठबंधन के गुंडों ने बलात्कार कर दिया। यह रावण राज और कंस राज है, अपराधियों का राज है। इस सरकार को एक मिनट तक भी बिहार की सत्ता में रहने का अधिकार नहीं है, नहीं मोरल है। यहाँ अपहरण, पंचानवे अपहरण हो गए, लूटपाट की पाट की घटनाएँ तीन सौ उनचालीस, गोलीबाजी, आराम से गोलीबारी करते हुए यहाँ अपराधी घूम रहे हैं। लोग दहशत में हैं, खुलेआम अनलाइसेंसी आर्म्स लेकर गोली फायर करते चलते हैं, समूह पर गोलियाँ चला दी जाती है, कोई पूछने वाला नहीं है। चोरी की घटनाओं 448, हमले यहाँ पंचानवे हुए और रंगदारी यहाँ 40 लोगों से ली गई, जबकि बहुत सारे मुकदमे एफआईआर महागठबंधन नीतीश और तेजस्वी, नीतीश जी और तेजस्वी जी की सरकार एफआईआर कर, कराती नहीं है।
पटना हाईकोर्ट ने कोसी विकास प्राधिकरण के गठन के साथ ही बाढ़ की समस्या के समयबद्ध समाधान के निर्देश दिए हैं। जल संसाधन मंत्री संजय झा ने फैसले को ऐतिहासिक बताते हुए कहा कि यह फैसला उत्तर बिहार के लोगों के मन से बाढ़ के डर को हमेशा के खत के लिए खत्म करने का मार्ग प्रशस्त करेगा।
उत्तर बिहार। बिहार का वो इलाका जो हर साल बाढ़ की विभीषिका झेलने को मजबूर है। लोग हर साल घर बसाते हैं और हर साल विस्थापित हो जाते हैं। अब इस समस्या के स्थायी समाधान की दिशा में एक बड़ा कदम आगे बढ़ाया गया है। पटना हाईकोर्ट ने कोसी विकास प्राधिकरण के गठन के साथ ही बाढ़ की समस्या के समयबद्ध समाधान के निर्देश दिए हैं। कोर्ट ने समयबद्ध तरीके से बाढ़ की समस्या के समाधान के उपायों और संसाधनों की पहचान करने का आदेश दिया है। हाईकोर्ट के फैसले के मुताबिक कोसी विकास प्राधिकरण में बिहार सरकार, भारत सरकार, नेपाल सरकार और अन्य हितधारकों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। पटना हाई कोर्ट ने राज्य के संसाधनों को निरंतर हो रहे नुकसान को ध्यान में रखते हुए एक फंडिंग फॉर्मूला तैयार करने के लिए भी कहा है। केंद्र सरकार ने 60 30 10 का फॉर्मूला सुझाया। इसका मतलब 60 प्रतिशत केंद्रीय अनुदान, 30 प्रतिशत केंद्रीय ऋण।
और 10 प्रतिशत राज्य की हिस्सेदारी का सुझाव दिया है। इसका विवरण पटना उच्च न्यायालय में रिकॉर्ड में रखा गया है। कोर्ट ने निर्देश दिया कि इस फंडिंग फॉर्मूला को केंद्र सरकार के साथ मिलकर अंतिम रूप दिया जाए ताकि भविष्य की गतिविधियों को सुव्यवस्थित किया जा सके। बिहार के जल संसाधन मंत्री ने इस फैसले को ऐतिहासिक बताते हुए कहा कि ये फैसला उत्तर बिहार के लोगों के मन से बाढ़ का डर हमेशा के लिए समाप्त करने का मार्ग प्रशस्त करेगा।
जजमेंट आया है और मैं जल्दी ही भारत सरकार को, हम लोग बिहार सरकार उस जजमेंट के बैकग्राउंड में हम लोग पत्र लिख रहे हैं कि जल्दी इस पर इनिशिएटिव लीजिए, अथॉरिटी वगैरह बनाइए इस पर।
बाढ़ की ये समस्या कोई एक दिन की नहीं है, लेकिन अब जाकर हाई कोर्ट ने जो निर्णय दिया है वो सात दशक से बढ़ती जा रही उदासीनता को हमेशा के लिए ठीक कर देगा। News18 के लिए जमुई से संवाददाता रवि एस नारायण की रिपोर्ट।
एलजेपी राष्ट्रीय के अध्यक्ष और सांसद चिराग पासवान ने नीतीश कुमार की समाधान यात्रा पर तंज कसा है। उन्होंने दिखावा इसे करार दिया है।
मुख्यमंत्री जी दिखावा कर रहे हैं, भैया समाधान करना है तो बिहार की ज्वलंत समस्याओं का आप समाधान कीजिए ना। इस तरीके से आप जा रहे हैं, लोगों से मिल नहीं रहे, जो ज्वलंत विषय है उस पर आप चर्चा नहीं करते और सिर्फ समाधान यात्रा दिखावे के लिए आप कर रहे हैं, वो गलत है।
बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बाद पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी भी यात्रा पर निकलने वाले हैं। नवादा से शुरू हो रही इस यात्रा को गरीब संपर्क यात्रा का नाम दिया गया है। इस यात्रा में हम संरक्षक जीतन राम मांझी के साथ उनके बेटे और मंत्री संतोष कुमार सुमन भी शामिल रहेंगे।
हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा सेकुलर एक शुरुआत करने जा रही है, पद यात्रा की शुरुआत। हम संपर्क यात्रा शुरू कर रहे हैं, जहां पर हम अपने लोगों के बीच में जाके, भाइयों के बीच में जाके, गरीबों के बीच में जाकर के उनकी समस्याओं से रूबरू होंगे और उस समस्याओं को कैसे निदान किया जाए इस पर हम लोग विचार करेंगे।
बिहार की पुलिस कैसे काम करती है इस पर तो सवाल खड़े होते रहे हैं। अफसरों की कार्यशैली विवादों के घेरे में भी आती रहती है, लेकिन पटना के फुलवारी शरीफ के एएसपी मनीष कुमार का एक वीडियो वायरल है, जिसमें वे अपने आवास पर मौजूदा पुलिस कर्मियों से मालिश करवा रहे हैं।
रहते हैं अंदर।
चौकी पर कभी चित्त तो कभी पट पड़े हुए हैं। ये हैं एएसपी महाशय मनीष कुमार। फुलवारी शरीफ के एएसपी महोदय को कोई शारीरिक कष्ट नहीं है और ना ही कोई गंभीर बीमारी है, बस मौज है इनकी।
देह का कोई कोना तेल विहीन न रह जाए, इसलिए ताबड़तोड़ चार पुलिस वाले रगे रग सोट रहे हैं। बिहार पुलिस की वर्दी पहनकर मालिश करते जवान बस आदेश की तीमारदारी में जुटे हैं। मकसद बदन को निचोड़कर दर्द को नेस्तनाबूद कर देना है। एएसपी मनीष कुमार का यह वीडियो एक शिकायत पत्र के साथ वायरल है। आरोप है कि फुलवारी शरीफ के एएसपी मनीष कुमार विधि व्यवस्था की ड्यूटी न लेकर पैर दबवाते हैं, शरीर में तेल लगवाते हैं, कपड़ा साफ करवाते हैं। पुलिसकर्मियों ने एक वीडियो बनाकर पटना एसएसपी को भेजा। ये वीडियो आपके भी सामने है। इस आरोप को लेकर पटना एसएसपी मानवजीत सिंह ढिल्लों से हमारी टीम ने बात की तो उन्होंने भी स्वीकारा कि इस मामले की जांच करवाई गई है और सरकार को जांच प्रतिवेदन भेज दिया गया है, लेकिन जांच रिपोर्ट कॉन्फिडेंशियल है और ऐसे में इसे मीडिया से शेयर नहीं किया जा सकता। फिलहाल इस मामले में कोई कार्रवाई नहीं हुई है और जांच रिपोर्ट सरकार के पास अटकी पड़ी है। सवाल है कि वज्रवाहन के जवानों से मालिश कराना कितना उचित है? मालिश से दुरुस्त हो जाएगी कानून व्यवस्था? जवानों से ऐसे ही बर्ताव करते हैं अधिकारी। आखिर कब होगी मालिश करवाने वाले एएसपी पर कार्रवाई? News18 के लिए पटना से संजय कुमार की रिपोर्ट। मधुबनी के शिक्षा विभाग डीपीओ का सातवें दिन भी कोई सुराग नहीं मिला। परिजन हाथों में तस्वीर लेकर उन्हें तलाश रहे हैं। राजेश कुमार मिश्रा मुजफ्फरपुर के रहने वाले हैं और वहीं से 5 फरवरी से ही लापता हैं। परिजनों ने मुजफ्फरपुर पुलिस में भी शिकायत दर्ज कराई है। इसके बाद पुलिस खोजबीन में जुटी है। परिजन खुद भी जगह जगह तलाश रहे हैं। पटना जंक्शन पर भी परिजन तस्वीर लेकर लोगों से पूछ रहे हैं, लेकिन कहीं भी पता नहीं चल पा रहा। परिजनों से बात की हमारे सहयोगी रजनीश कुमार ने।
मधुबनी शिक्षा विभाग के डीपीओ राजेश कुमार मिश्रा पिछले एक सप्ताह से लापता है। ऐसे में अब तक कहीं कोई सुराग नहीं मिला है और परिजन खाक छानते फिर रहे हैं। पटना जंक्शन पर इस वक्त परिजन जो है लगातार लोगों से पूछ रहे हैं, हाथ में तस्वीर लिए देख सकते हैं, घूम रहे हैं कि आखिर किन्हीं को पता हो तो जरूर बताइए, लेकिन अब तक कोई सुराग नहीं मिल पाया है। मुजफ्फरपुर एसएसपी से भी शिकायत इन लोगों ने की है और एसएसपी ने भी लेटर जारी किया है तस्वीर के साथ, लेकिन अब तक जो है सारा प्रयास जो है असफल रहा है। तो देख सकते हैं राजेश कुमार की तस्वीर है। जरा बात कर लेते हैं कि आखिर कब से गायब हैं और आप लोगों ने कहाँ कहाँ ढूंढा है।
दिनांक पाँच फरवरी से वो घर से बारह पैंतालीस में निकले हैं और उसके बाद से उनका कोई अता पता नहीं है। सीसीटीवी जो फुटेज था उसके आधार पे बैरिया बस स्टैंड से पटना वाली बस में चढ़े हैं। बस वालों से हम लोगों ने बात किया, मुजफ्फरपुर पुलिस ने भी पूछताछ की तो बस वालों ने बताया कि वे अगम कुआँ पुल पे उतरे हैं, लेकिन अगम कुआँ पुल के पास जब पुलिस आई और वहाँ के सीसीटीवी को खंगालने का प्रयास किया तो पुल के पास का तीनों सीसीटीवी खराब था।
मतलब पटना आने के लिए निकले थे वो?
हाँ, घर में बता के नहीं निकले थे।
अच्छा।
जैसा कि सीसीटीवी फुटेज से एस्टेब्लिश हुआ कि वो पटना के बस में चढ़े हैं तो पटना में उतरे होंगे, ऐसा, ऐसा सोचा पुलिस ने। और बस वालों ने भी ये कहा है कि अगम कुआँ पुल पे वो उतरे हैं।
ये बताइए, कोई दुश्मनी वगैरह थी कि नहीं थी?
नहीं, कोई नहीं, बहुत अच्छा संबंध था सर के साथ और नहीं, कोई कोई दुश्मनी नहीं थी।
कोई दुश्मनी किसी से नहीं? कैसे व्यक्ति हैं वो?
बहुत अच्छे व्यक्ति हैं, मिलनसार व्यक्ति हैं, आज तक किसी को डांट भी नहीं दिए हैं, किसी को डांटे नहीं हैं आज तक।
हम्म। तो अब तक आप लोगों ने कहाँ कहाँ ढूंढ लिया, कुछ पता नहीं चला है?
हम लोग मधुबनी में भी घूमे हैं, मुजफ्फरपुर में घूमे हैं, पटना में भी घूमे हैं, होटल सब में गए हैं, एनएमसीएच गए थे, पीएमसीएच गए थे, सब जगह हम लोग घूम रहे हैं।
पुलिस क्या कह रही है?
पुलिस कह रही है इंतजार कीजिए मिल जाएंगे।
मिल जाएंगे। चलिए, तो आप लोग अभी पटना जंक्शन पर ढूंढ रहे हैं।
हाँ, पटना जंक्शन पर भी घूम रहे हैं।
क्या नाम हुआ आपका?
हमारा नाम राजीव झा हुआ।
हाँ बिल्कुल, एक तरफ जहां पुलिस प्रयास में जुटी हुई है, वहीं दूसरी तरफ परिजन है, साथ में जो कार्यालय कर्मी है वो भी शहर शहर खाक छान रहे हैं, लेकिन अब तक कुछ पता नहीं चला है। राजेश कुमार मिश्रा की किसी से दुश्मनी नहीं थी और परिजन यही कह रहे हैं कि कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कब कामयाबी हाथ लगेगी ये कहना फिलहाल मुश्किल दिख रहा है। कैमरामैन दीपक के साथ रजनीश कुमार, News18 पटना।
मुजफ्फरपुर के चर्चित किडनी कांड की पीड़िता सुनीता आज भी किडनी के इंतजार में डायलिसिस पर जिंदा है। वहीं मजदूर पति और बच्चे अब बेबस हो चुके हैं। ऐसे में अब सुनीता को न्याय दिलाने के लिए स्थानीय लोगों ने मोर्चा खोल दिया है। कई महिला और पुरुष अनिश्चितकालीन धरने पर बैठ गए हैं। समाजसेवियों ने सरकार से किडनी की व्यवस्था करने, परिजन को सरकारी नौकरी देने के साथ आरोपी डॉक्टर की गिरफ्तारी की मांग की। इस धरने में बीती देर रात मुकेश सहनी भी पहुंचे।
सुनीता की जिंदगी बचाने के लिए अविलंब ही एक किडनी के व्यवस्था की मांग के लिए बैठे हैं, जिससे कि सुनीता की जिंदगी बचाई जा सके और सुनीता पीड़िता के परिवार की आर्थिक स्थिति को देखते हुए सरकार अविलंब ही 25 लाख रुपए की आर्थिक सहयोग करे और जो भी किडनी कांड के आरोपी डॉक्टर हैं उसके अविलंब गिरफ्तारी हो।
पटना सिटी के बाईपास थाना क्षेत्र के मथनी तल इलाके में बीते 24 जनवरी को पुलिस द्वारा किए गए लाठीचार्ज और शराब मामले में चाय दुकानदार टिंकू कुमार और उसकी मां को गिरफ्तार कर जेल भेजने जाने के विरोध में वीआईपी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने बाईपास थाने का घेराव कर अपना आक्रोश प्रकट किया। वीआईपी पार्टी के अध्यक्ष मुकेश सहनी के नेतृत्व में सैकड़ों की संख्या में कार्यकर्ताओं ने बाईपास थाने का घेराव किया और पुलिस प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी की।
और आइए देखते हैं इस वक्त की हेडलाइंस।